डियर व्यूअर्स, ऑलरेडी मैंने दो लेक्चर्स अपलोड किए हैं। आज हम caste as a social stratification के बारे में डिस्कस कर लेंगे। वीडियो को एंड तक जरूर देखना। I am sure ये वीडियो देखने के बाद आपको कोई कंफ्यूजन ही नहीं रहेगा। ये जो हम टॉपिक यहाँ पे पढ़ेंगे, साथ ही साथ हम यहाँ एमसीक्यूज़ का एक अलग सा वीडियो लाएंगे। जितने भी टॉपिक्स हम पढ़ेंगे उसके एमसीक्यूज़ भी हम बनाएंगे, तो आप लोगों को वो सॉल्व करने होंगे, वो भी इस चैनल पर ही आपको मिलेगी। So stay connect with me. Sociology एक आ, ऐसा पोर्शन है जिसमें अगर आप मेहनत करोगे डेफिनेटली आपको 50 प्लस स्कोर आएगा इसमें। So stay connected with me. बस आपको वीडियो वीडियो को पूरा देखना होगा, साथ ही साथ आपको पूरा अटेंशन रखना होगा। साइड में आपको एक नोटबुक रखनी होगी जिसपे आपको जो भी मैं यहाँ पे बताऊंगा, क्योंकि कुछ चीज़ें मैं ये जो यहाँ पे मैंने लिखा है उसके अलावा भी मैं कुछ यहाँ पे डिस्कस करता हूँ, उनको भी नोट आप अपनी नोटबुक में यहाँ पे नोट कर लीजिए ताकि रिविजन के वक्त आपको वो काम आएगा। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो देन लाइक और सब्सक्राइब करके जरूर जाना। दोस्तों इससे मुझे भी मोटिवेशन मिलेगी ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छे वीडियोज़ लाता रहूँगा। चलो हम यहाँ पे वीडियो डिस्कस कर लेंगे जो आज का हमारा टॉपिक है। दोस्तों ये आपका यहाँ पे है caste as a social stratification. तो जो कास्ट है ये हमने ऑलरेडी पढ़ा है, तो स्ट्रेटिफिकेशन हमने ऑलरेडी पढ़ा है कि स्ट्रेटिफिकेशन है। तो फिर हमने उसमें ये भी डिस्कस किया था कि stratification on the basis of caste, class भी हो सकती है, ethnicity, race, educational qualification, skill. तो हमने वो डिस्कस किया। हम थोड़ा सा हम यहाँ पे एक यहाँ पे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन के बारे में फिर से थोड़ा सा डिस्कस कर लेंगे ताकि आपको थोड़ा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो ये जो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है, तो एक्चुअली ये सोशल स्ट्रेटिफिकेशन जो है कि सोसाइटी जैसे हमारी सोसाइटी होती है, तो सोसाइटी में हम एक तो इंडिविजुअल्स भी होते हैं, ग्रुप भी होते हैं, तो हर एक इंडिविजुअल ग्रुप्स में डिफरेंस होती है यहाँ पे। तो ये जो डिफरेंसेस होती है या आपको ये नेचुरल भी मिल सकती है, मैन मेड भी। जैसा कि मैंने आपको बोला कि पहले भी जो अगर हम यहाँ पे मिस्टर ए और बी हम यहाँ पे लेंगे, मिस्टर ए और बी, तो इनके बारे में अगर हम यहाँ पे बोलेंगे ए और बी में क्या डिफरेंस है, लाइक ए में अगर हम नेचुरल डिफरेंस की बात यहाँ पे कर लेंगे तो ए अगर स्ट्रांग होगा ये वीक होगा, ये नेचुरल डिफरेंस है। ए की हाइट ज़्यादा होगी, बी की कम होगी, ये नेचुरल डिफरेंस है। इस तरह करके कुछ मैन मेड डिफरेंसेस भी होती है, लाइक ए ने ज़्यादा पढ़ा होगा या इसका इसके पास ज़्यादा स्किल है तो डेफिनेटली इसका जो पोस्ट मिलने वाला है तो एक अच्छा सा पोस्ट या वेजेस उसको अच्छे मिलेंगे। बी ने कुछ नहीं पढ़ा तो इलिटरेट है तो इसके चांसेस हैं कि ये एग्रीकल्चर या इंडस्ट्रियल वर्कर बन जाएगा। तो ये कुछ यहाँ पे नेचुरल डिफरेंस, क्योंकि ये ये सॉरी मैन मेड डिफरेंस है, क्योंकि ए ने यहाँ पे मेहनत की है तो उसने खुद उस, उस लायक बनाया है या स्किल उसने इन्वेस्ट किया अपने स्किल पे, तो ए की जो कैपेबिलिटी है या इसकी जो वेज रेट वेज रेट है अब ज़्यादा मिल रही है, तो दैट मीन्स ये एक कुछ यहाँ पे मैन मेड डिफरेंस है। इस तरह करके यहाँ पे मैन मेड डिफरेंसेस लाइक आप यहाँ पे मैंने जैसे कि आपको स्किल, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है या स्टेटस, स्टेटस भी एक चीज़ है जो यहाँ पे मैन मेड है, तो ये हम डिस्कस कर लेंगे। क्योंकि यहाँ पे जो नेचुरल डिफरेंसेस हैं हम यहाँ पे फिलहाल अब जो यहाँ पे मैन मेड डिफरेंसेस है, तो मैन मेड डिफरेंस में यहाँ पे एक तो आपका यहाँ पे अगर आप हम यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे कि मैन मेड डिफरेंस ये हो सकती है on the base of caste जो आपके सिलेबस में है, ये एक मैन मेड डिफरेंस है। क्लास ये एक मैन मेड डिफरेंस है, रेसिज्म ये एक मैन मेड डिफरेंस, इथनिसिटी ये एक मैन मेड डिफरेंसेस है। तो हालांकि हमें यहाँ पे सिर्फ कास्ट और क्लास एज ए स्ट्रेटिफिकेशन पढ़नी है, तो लिहाजा हम ये जो कास्ट का टॉपिक आज हम डिस्कस कर लेंगे तो पूरा का पूरा जितने भी इसमें क्वेश्चंस बन सकते हैं और जितने भी इसमें टॉपिक्स इसके रिलेटेड है हम ये सारा डिस्कस कर लेंगे। तो ये हमने पहले ही यहाँ पर डिस्कस किया था।
तो जब ये अब ये जो डिफरेंसेस मैंने लाइक आपको बोला था कि ए और बी है यहाँ पे, ए और बी में लाइक यहाँ पे मैंने बोला कि ए की क्वालिफिकेशन ज़्यादा है, तो इसने लाइक इससे पहले भी मैंने ये एग्जांपल कोट की थी, तो इसकी जो क्वालिफिकेशन है इसने यहाँ ग्रेजुएशन की है और बी ने यहाँ पे बिल्कुल ये इलिटरेट है, तो इसने कुछ पढ़ा ही नहीं है। तो दैट मीन्स कि यहाँ पे ये जो डिफरेंस है मैन मेड, जब सोसाइटी इसको एक वैल्यू देगा या प्रेफरेंस देगी, वैल्यू क्या, लाइक ए को यहाँ पे रेस्पेक्ट ज़्यादा मिलेगा। अगर लाइक ए किसी ऑफिस में जाएगा तो उसका जो बिहेवियर होगा डेफिनेटली उस बिहेवियर से ये पता चलेगा कि ही इज़ क्वालिफाइड, लिहाजा उसको ऑफिस में किसी भी ऑफिस में अलग सा रेस्पेक्ट मिल जाएगा, क्योंकि ये सोसाइटी का एक यहाँ पे मेंटल कंस्ट्रक्ट है, बी को उतना रेस्पेक्ट नहीं मिलेगा। तो दैट मीन्स यहाँ पे जो सोसाइटी है इसने यहाँ पे ग्रेजुएशन को वैल्यू दिया और यहाँ पे जो अनपढ़ आदमी है उसको वैल्यू नहीं दिया, तो इसकी क्वालिफिकेशन कुछ भी नहीं है। तो जब सोसाइटी किसी भी डिफरेंस को, मैन मेड डिफरेंस को यहाँ पे या नेचुरल डिफरेंस को यहाँ पे एक काइंड ऑफ वैल्यू या प्रेफरेंस देगा, तो दैट मीन्स यहाँ पे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन और सोशल इनइक्वालिटी का यहाँ पे ऑरिजिन होता है। तो यही से सोशल स्ट्रेटिफिकेशन का ऑरिजिन होता है। तो अगर मैन मेड, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये तो मैंने यहाँ पे मैन मेड डिफरेंस आपके यहाँ पे डिस्कस किया। अब यहाँ पे अगर हम ये यहाँ पे बॉय है और यहाँ पे गर्ल है, इनके बीच तो एक डिफरेंस है दैट इज़ नेचुरल, क्योंकि इनका जो सेक्स है दैट इज़ डिफरेंट. तो यहाँ पे भी सोसाइटी इसको ज़्यादा लाइक बॉय को ज़्यादा यहाँ पे वैल्यू देती है as compare to the girl. तो यहाँ पे नेचुरल डिफरेंस जो थी हमने इसको भी वैल्यू अटैच किया, तो ये भी एक सोशल स्ट्रेटिफिकेशन बन गई। Gender as a social stratification भी हम पढ़ते हैं। लिहाजा अगर सोसाइटी अगर सोसाइटी का मेंटल कंस्ट्रक्ट ऐसा होगा कि यहाँ पे बॉय और गर्ल को गर्ल को सेम यहाँ पे प्रेफरेंस दी जाएगी, तो देन ये सोशल स्ट्रेटिफिकेशन नहीं है। तो अगर हम यहाँ पे वैल्यू अटैच नहीं कर लेंगे, इस तरह करके अगर क्वालिफिकेशन, अगर हम क्वालिफिकेशन को कुछ नहीं वैल्यू अटैच ही नहीं कर लेंगे, तो क्वालिफिकेशन दैट मीन्स इसका भी सेम रेस्पेक्ट होगा, इसका भी, तो ये भी सोशल स्ट्रेटिफिकेशन नहीं बनेगी। जब सोसाइटी वैल्यू देगी किसी चीज़ को, किसी डिफरेंस को, तो दैट मीन्स यहाँ पे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन और सोशल इनइक्वालिटी का यहाँ से ही ऑरिजिन होता है। तो लिहाजा यहाँ पे एक चीज़ आपको आप समझना होगा, ये जो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन ये सोशल है, दैट मीन्स ये समाज का एक मेंटल कंस्ट्रक्ट है, क्योंकि हम मैंने पहले भी बोला आपको, अगर हम यहाँ पे इक्वल रेस्पेक्ट या वैल्यू देंगे इस चीज़ को, किसी भी डिफरेंस को, या हम उसका वैल्यू ही नहीं देंगे डिफरेंस का, तो दैट मीन्स वो कुछ भी या उसका इंपॉर्टेंस हम कुछ नहीं देंगे, दैट मीन्स वो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन नहीं है। सो सोसाइटी ही इस चीज़ को रेस्पेक्ट देती है, लाइक जेंडर या सेक्स को, या अगर आप यहाँ कह सकते हैं क्वालिफिकेशन को, स्किल को, कास्ट को, तो कास्ट आपका यहाँ पे है, कास्ट में देख लीजिए आपको ब्राह्मण को अलग सा रेस्पेक्ट मिलता है, तो दैट मीन्स कि सोसाइटी एक सोसाइटी का मेंटल कंस्ट्रक्ट है, इसलिए ये सोशल और कल्चरल है, तो ये आपको याद रखना होगा। तो यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल्स भी लिए, लाइक क्वालिफिकेशन है, जेंडर है, कास्ट है, क्लास है, रेस है। तो यहाँ पे जो जेंडर है it is social while sex is natural, तो ये आपको याद रखना की पॉइंट है, ये एमसीक्यूज बनता है, मतलब ये अगर इसमें कुछ भी आएगा तो डेफिनेटली इसके चांसेस बन रहे हैं इस पॉइंट की। तो यहाँ पे मैंने ये आपके लिए डायग्राम रखी है, देखो ये सोशल स्ट्रेटिफिकेशन कैसे इसने यहाँ पे दिखाया है इस डायग्राम में। तो दोस्तों देख लीजिए यहाँ पे जो नीचे वाले हैं, फिर इसके बाद ये तो तीन स्ट्रेटाज हैं यहाँ पे। सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में स्ट्रेटाज होते हैं, लाइक ये जो यहाँ पे स्ट्रेटिफिकेशन इसमें थ्री तीन स्ट्रेटाज है, तो ऊपर एक है, इसके बाद ये वाला, इसके बाद ये वाला, तो दैट मीन्स ये स्ट्रेटिफाई किए गए हैं, ऊपर ये बॉस है, फिर ये बीच में, लास्ट पे ये है।
तो ये आपको यहाँ पे समझना होगा कि यहाँ पे जो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन होते हैं इसमें स्ट्रेटाज होते हैं। तो स्ट्रेटाज आपको दो, चार, पाँच भी मोर देन टू यहाँ पे होते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे मैं आपके सामने, क्योंकि पहले भी मुझे बहुत सारे मैसेजेस और टेक्स्ट भी आए हैं और साथ ही साथ यहाँ पे कमेंट सेक्शन में भी बहुत सारे व्यूअर्स मुझे पूछते हैं आपका नाम क्या है वगैरह वगैरह, तो लिहाजा मैंने यहाँ पे आपके लिए ये रखा है। तो पास करके यहाँ पे आप देख सकते हो इसको, जो भी यहाँ पे मेरा नाम वगैरह, एड्रेस और कहाँ क्वालिफिकेशन, मेजर अचीवमेंट्स, बाकी सोशल मीडिया हैंडल्स मैंने आपके सामने यहाँ पे रखे होंगे। और यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है दोस्तों, ये जो यहाँ पे मैंने कुछ यहाँ पे सोशल मीडिया लाइक मेरा है एफ बी इंस्टा, एक ग्रुप यहाँ पे टेलीग्राम का ग्रुप है जो यहाँ पे कैरियर कैप्सूल प्लस के नाम पे है, तो इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उस पर ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि वहाँ पर सारा कुछ मटेरियल पीडीएफ, जो ये पीडीएफ होगी वो आपको उस ग्रुप में मिल जाएगी। वहाँ पर मैं शेयर करता हूँ, ऑलरेडी बहुत सारे वहाँ पर एस्पिरेंट्स ने ज्वाइन किया है, तो उनके साथ मैं ये मटेरियल शेयर करता हूँ। तो आप अगर अगर आपको भी उस ग्रुप में ज्वाइन करना है तो do check the description box, वहाँ पर आपको डायरेक्ट एक लिंक मिल जाएगी, तो उस उस पर क्लिक करने के बाद आपका वहाँ पर ग्रुप ज्वाइन हो जाएगा। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम आगे बढ़ लेंगे। तो अब मैंने जो इनइक्वालिटीज़ आपको ऑलरेडी बताई कि सोशल stratification में इनइक्वालिटीज़, ये जो इनइक्वालिटीज़ होती है ये इनका एक सोशल स्ट्रक्चर होता है। तो सोशल स्ट्रक्चर ये एक की टर्म है जो हमेशा आपको जब भी आप sociology पढ़ लोगे तो ये आपको पता होनी चाहिए सोशल स्ट्रक्चर क्या होता है। तो सोशल स्ट्रक्चर ये एक पैटर्न ऑफ सोशल रिलेशनशिप होती है। Pattern of social relationship means यहाँ पे जो पैटर्न ऑफ सोशल रिलेशनशिप होता है दोस्तों, ये आपको याद रखना होगा, आगे ये आपका काम आएगा सोशल स्ट्रक्चर के बारे में जब आप यहाँ पे पढ़ोगे। तो एक पैटर्न ऑफ सोशल रिलेशनशिप होते हैं। लाइक आप एक फैमिली ही लीजिए, फैमिली में क्या होता है, फैमिली में दोस्तों ये होता है कि हर एक का रोल यहाँ पे, लाइक यहाँ पे जो हेड होता है यूजुअली मेल मेंबर, वो वो क्या करता है, वो ऑफिस जाता है और उसकी जो वाइफ है वो घर में खाना बनाती है और बच्चे अपने स्कूल में जाते हैं। तो ये एक पैटर्न होता है हर एक सोसाइटी का। तो सोशल स्ट्रक्चर यही हुआ कि इसका जो पैटर्न है, यहाँ पे जो male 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 member generally head होता है, उसके बाद उसकी जो वाइफ होती है वो घर में खाना पकाती है और बच्चे स्कूल जाते हैं, और वहाँ पे जो डिसीजन, जब भी कुछ भी डिसीजन लेनी होती है तो डेफिनेटली यहाँ पे कंसल्ट होना चाहिए हेड ऑफ द फैमिली, जो जो आपका मेल मेंबर होता है। ये पैटर्न ऑफ सोशल रिलेशनशिप है, यहाँ पे इनके बीच क्या रिलेशन है, ऐसे करके इनके बीच रिलेशन होती है। तो इसका मतलब हुआ ये एक सोशल स्ट्रक्चर है। तो अगर अब ये सोशल स्ट्रक्चर चेंज हो जाएगा तो सोशल स्ट्रक्चर कैसे चेंज होगा, ये चेंज भी हो सकता है, क्योंकि अब हम क्या यूजुअली अब जब भी आप यहाँ पे हम मतलब अक्सर बेशतर अब यहाँ पे फीमेल मेंबर्स जो भी फैमिली के हेड होते हैं अब, तो दैट मीन्स अर्लियर क्या था, एक मेल मेंबर ही यहाँ पे हेड था एक फैमिली का। तो अब यहाँ पे फैमिली में क्या आया, तो यहाँ पे फैमिली में आ गया फीमेल फीमेल हेड, तो ये चेंज हो गया यहाँ पे सोशल से। और फैमिली में क्या हुआ, तो अब ये जो आपकी वाइफ होती है अब ये यहाँ पे जॉब भी करती है। तो दैट मीन्स यहाँ पे जो अब सोशल, अब किसी भी वो, कोई फैमिली वो भी हो सकती है यहाँ पे, तो जहाँ पे फैमिली में एक तो यहाँ पे आपका फीमेल जो यहाँ पे है फीमेल वर्किंग होगी, ये घर जो उसका हस्बैंड होगा वो घर में ही होगा, काम या खाना पका रहा होगा। तो दैट मीन्स यहाँ पे स्ट्रक्चर चेंज हो गया। तो या और एक एग्जांपल हम लेंगे सोशल स्ट्रक्चर की। तो दोस्तों अर्लियर यहाँ पे क्या होता है, तो अर्लियर यहाँ पे होता है मैरिज। तो मैरिज क्या होती थी, मैरिज होता था एक तो यहाँ पे बॉय और गर्ल होता है, तो ये सोशल स्ट्रक्चर था। जब भी मैरिज की बात की जाती थी तो हम हमारे जहन में यही आता था boy and girls, that means यहाँ पे अलग सेक्स था। तो अब यहाँ पे मैरिज जब होती है ये सेम सेक्स भी हो सकती है। तो अब यहाँ पे सोलोगोमी, तो वो भी एक काइंड ऑफ मैरिज है। तो इस तरह करके आप यहाँ पे जो सोशल स्ट्रक्चर है ये चेंज हो गया। तो सोशल स्ट्रक्चर आई होप आपने समझा होगा। तो जब भी सोशल स्ट्रक्चर में चेंज होगी तो दैट मीन सोशल चेंज, ये आपको आगे एक टॉपिक है इसलिए आपको यहाँ पे ये समझना होगा सोशल चेंज क्या होती है। जब भी सोशल स्ट्रक्चर में चेंज होगी, लाइक मैंने बोला आपको अर्लियर फैमिली में क्या होता है, हेड होता है यूजुअली मेल मेंबर, अब फीमेल है, तो दैट मीन ये सोशल चेंज है। तो इसका मतलब यही यहाँ सम, यहाँ पे जो मेन मकसद था आप मुझे ये एग्जांपल यहाँ पे कोट करने का, ये जो इनइक्वालिटीज़ है सोशल स्ट्रैटिफिकेशन में, ये उन, इन, इनके बीच एक डेफिनेट सोशल स्ट्रक्चर होता है। तो pattern of social relation like caste as a social stratification हमने बोला, उसमें ब्राह्मण्स, फिर है क्षत्रियाज, वे शूद्राज, तो इनके बीच एक पर्टिकुलर सोशल स्ट्रक्चर है, क्योंकि ये सिर्फ यहाँ पे प्रीस्ट होता है, ये लोग यहाँ पे होते हैं किंग वगैरह, और ये होते हैं ट्रेडर्स, और ये होते हैं बाकी वर्कर्स, तो इनके बीच एक पर्टिकुलर सोशल स्ट्रक्चर है। तो यही जो सोशल इनइक्वालिटीज़ होती है इनका एक पर्टिकुलर सोशल स्ट्रक्चर होता है। तो ये जो इनइक्वालिटीज़ होती है, अगर ये in the form of hierarchy होगी, लाइक मैंने caste system में आपको बोला कि यहाँ पे ऊपर आपका होता है ब्राह्मण्स, फिर होता है क्षत्रियाज, वेश और शूद्राज। अगर ये हायरार्की होगी तो इसको हम बोलते हैं सोशल हायरार्की। जैसे कास्ट में इसमें एक हायरार्की होती है, ऊपर ब्राह्मण, वो हम नीचे डिस्कस कर लेंगे। तो अगर ये सोशल इनइक्वालिटीज विदाउट हायरार्की होगी तो इसको हम फिर सोशल डिफरेंशिएशन बोलते हैं। तो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन अगर इसमें हायरार्की होगी और डिफरेंट स्ट्रेटाज होंगे तो ये हो गया यहाँ पे बिल्कुल सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। अगर इनके बीच हायरार्की नहीं होगी तो ये हो गया social differentiation. Like social differentiation में यहाँ पे एक सिंपल एग्जांपल एग्रीकल्चर वर्कर और इंडस्ट्रियल वर्कर, तो इनके बीच कोई हायरार्की नहीं क्योंकि दोनों लेबर है, तो इनके बीच कोई हायरार्की नहीं है, तो दैट मीन्स इनके बीच सोशल डिफरेंशिएशन है। अब हम समाज यही बोलेगा ये एग्रीकल्चर में काम करता है, ये इंडस्ट्री में काम करते हैं, इनके बीच कोई हायरार्की नहीं है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो ये सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है। अब तो अगर हम इसको अब डिस्कस ही कर लेंगे टू द पॉइंट जो आपको अपनी नोटबुक में लिखना होगा। तो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन मीन्स कि जब हम रैंकिंग कर जब हम रैंकिंग कर लेंगे group groups are individuals in a hierarchy, hierarchy एक हायरार्की में हम ग्रुप को रैंकिंग कर लेंगे तो उनको अलग सा अलग रिवार्ड मिल जाएगा यहाँ पे, लाइक पावर, प्रेस्टेज और वेल्थ। तो उस हायरार्की की वजह से उनको अलग सा रेस्पेक्ट मिलेगा या सोशल रिवार्ड। हम जैसा कि एक बेस्ट एग्जांपल मैंने यहाँ पे ब्राह्मण्स बोले पहले होते हैं, फिर क्षत्रियाज होते हैं, फिर वेश और फिर शूद्राज। तो इनके बीच हायरार्की है, पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे, तीसरे और चौथे नंबर पे होते हैं। तो ब्राह्मण्स का ये यहाँ पे सुपीरियर, हम इनको सुपीरियर मानते हैं, तो शूद्राज को यहाँ पे अनटचेबल्स मानते हैं। तो लिहाजा हम यहाँ पे जो ब्राह्मण्स इनका इस रैंकिंग की वजह से इनको रिवार्ड अच्छा सा मिलता है। तो यूजुअली जब भी आप यहाँ पे रिसर्च कर लोगे तो ब्राह्मण्स लगभग एट एन एवरेज रिच होते हैं एज कंपेयर टू जिस उनको ब्राह्मण्स को ज़्यादा रिस्पेक्ट मिलता है एज कंपेयर टू शूद्राज। तो क्योंकि इनका सोशल रिवार्ड मिलता है, ये सोशल स्ट्रेटिफिकेशन की वजह से ही उनको अलग सा रिवार्ड मिलता है। तो उसके बाद यहाँ पे दोस्तों मैंने ऑलरेडी यहाँ पे डिस्कस किया था कि फोर सब प्रोसेसेस होते हैं यहाँ पे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। पहले डिफरेंशिएशन होती है, तो लाइक मैंने possession of skill, opportunity, birth की वजह से यहाँ पे डिफरेंशिएशन होती है। लाइक किसी का स्किल ज़्यादा है, किसी की क्वालिफिकेशन ज़्यादा है, तो ये एक डिफरेंशिएशन है। डिफरेंशिएशन के, के बाद होता है इवैल्यूएशन। तो सोसाइटी फिर इवैल्यूएट करते हैं कि graduation is superior than twelfth या टेंथ। तो इवैल्यूएशन के बाद क्या होगा दोस्तों, यहाँ पे रैंकिंग, रैंकिंग होगी। तो फिर जैसे मैंने आपको बोला रैंकिंग पहले नंबर पर लाइक बोल देंगे पी एच डी, पीएचडी, फिर बोलते हैं पीजी, ये रैंकिंग होती है इसकी, फिर ग्रेजुएशन, फिर ट्वेल्थ, फिर टेंथ। तो इस तरह करके सोसाइटी इसको फिर रैंक कर लेगा according to the hierarchy hierarchy तो उस हायरार्की की वजह से इनको अलग सा रिवार्ड मिलेगा। तो जब भी यहाँ पे जब कोई पीएचडी वाला जॉब के लिए जाएगा और टेंथ वाला जाएगा तो ज़्यादा सैलरी पीएचडी को मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ पे रिवार्ड इसका यहाँ पे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है, इसके पास ज़्यादा सा स्किल है, इसके पास कम सा स्किल है, इसको रिवार्ड मिल जाएगा ज़्यादा, क्योंकि हायरार्की में ये पहले नंबर पर हमने रखा है। तो ये सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है, ये एक डायग्राम मैंने यहाँ पे रखी है। साथ ही साथ ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो स्ट्रेटाज होते हैं सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में, ये ओपन भी हो सकते हैं, क्लोज्ड भी। ओपन इन द सेंस कि अगर कोई यहाँ टेंथ वाला है, ये मेहनत कर लेगा ट्वेल्थ में जाएगा, फिर उसके बाद मेहनत कर लेगा ग्रेजुएशन कर लेगा, तो ये ओपन स्ट्रेटा है। बट क्लोज्ड में यहाँ पे जैसे caste system मैंने बोला, ब्राह्मण्स, फिर है शुद्ध शुद्ध क्षत्रियाज, वेश और शूद्राज। तो यहाँ पे ये जो यहाँ पे ये ओपन नहीं है, ये क्लोज्ड है, क्योंकि यहाँ पे शूद्राज या वेश कभी ये ब्राह्मण नहीं बन सकता है, चाहे वो क्यों ना वो ग्रेजुएशन पीएचडी भी कर लेगा, ये यहाँ तक नहीं पहुँचेगा, ये क्लोज्ड है। ब्राह्मण ये बाई बर्थ होता है, एस्क्रिप्टिव जिसको हम बोलते हैं, बाई बर्थ जो ब्राह्मण होगा ब्राह्मण। तो ये यहाँ पे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन की डायग्राम है। तो यहाँ पे ऊपर रिच है, फिर middle class, working class, poor. तो रिच को यहाँ पे जो रैंकिंग फर्स्ट नंबर पे, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे अलग सा रिवार्ड मिलता है रिच को, फिर उसके बाद इसको अलग सा रिवार्ड। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हो डायग्राम पे जी, हायरार्की बेस्ड ऑन यहाँ पे पावर, इनकम, वेल्थ है। तो ये social stratification based on power भी हो सकती है, इनकम, वेल्थ, प्रेस्टीज है। अब कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कुछ यहाँ पे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में। तो एक तो मैंने ये बोला सोशल, जैसे कि हमने डिस्कस कर लिया, ये सोशल है, सोसाइटी ही वैल्यू अटैच करती है किसी वेल्थ इनकम को। लाइक हायर इनकम वाला अगर कोई होगा उसको ज़्यादा रेस्पेक्ट मिलता है। ये क्यों? क्योंकि ये सोसाइटी यहाँ पे इसको रेस्पेक्ट देती है, वैल्यू देती है हायर इनकम को। ये एंशिएंट है, एंशिएंट मीन्स कि ये फ्यूडल सोसाइटी है, एंशिएंट सोसाइटी से ही ये सोशल स्ट्रेटिफिकेशन एग्जिस्ट करती है। पहले लाइक फ्यूडल सोसाइटी थी, स्लेव सोसाइटी थी, कैपिटलिस्टिक सोसाइटी थी है अब तो यूनिवर्सल है, हर एक सोसाइटी में ये है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन। चाहे अमेरिका जाओगे आप, अफगानिस्तान जाओगे, इंडिया जाओगे, पाकिस्तान के, हर एक सोसाइटी में सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है। डाइवर्स फार्म है, क्योंकि डाइवर्स फार्म मतलब बेस्ड ऑन इनकम भी हो सकती है, बेस्ड ऑन क्वालिफिकेशन हो सकती है, कास्ट, क्लास, एथनिसिटी, रेस, तो डाइवर्स फार्म है। और साथ ही साथ यहाँ पे कंसिक्वेंशियल, लाइक कंसिक्वेंशियल मीन्स कि यहाँ पे कार्ल मार्क्स ने बोला था जब भी यहाँ पे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन होती है हैव हैव और हैव नॉट्स के बीच, तो यहाँ पे कंसिक्वेंसेस होते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक रेवोल्यूशन आएगा। तो जो यहाँ पे कार्ल मार्क्स ने ऑलरेडी बताया, ये हम डिस्कस कर लेंगे, जो अनदर लेक्चर आने वाला है उसमें हम भी अच्छे से डिस्कस कर लेंगे। फिलहाल आपको ये याद रखना है कि सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में कंसिक्वेंसेज है। लाइक यहाँ पे जो ब्राह्मण्स हैं, शूद्राज है, वेश है, तो <clears throat> यहाँ पे भी स्ट्रेटिफिकेशन, अब इस ये भी इसमें भी कंसिक्वेंसेज है। कभी कभार क्या शूद्राज यहाँ पे रिवोल्ट करते हैं अगेंस्ट ब्राह्मण, तो दैट मीन्स ये यहाँ पे कंसिक्वेंशियल या इनकी रिजर्वेशन मिलती है, it is a consequences of stratification. अब कुछ थ्योरीज है यहाँ पे सोशल स्ट्रेटिफिकेशन के बारे में। एक तो कार्ल मार्क्स का यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट थ्योरिस्ट जो है, कार्ल मार्क्स यहाँ पे है इंपॉर्टेंट थ्योरिस्ट है सोशल स्ट्रेटिफिकेशन में। इसने भी यही बोला कि जो सोशल स्ट्रेटिफिकेशन है ये एंशिएंट है। एंशिएंट यहाँ पे पहले फ्यूडल सोसाइटी थी, फिर स्लेव सोसाइटी आई, पहले फ्यूडल सोसाइटी थी, फिर स्लेव आई, कैपिटलिस्टिक सोसाइटी, फिर उसने प्रिडिक्ट किया सोशलिस्टिक सोसाइटी। तो यहाँ पे फ्यूडल लॉर्ड्स थे, यहाँ पे फ्यूडल लॉर्ड्स ऊपर थे, और यहाँ पे स्लेव में मास्टर्स ऊपर थे, कैपिटलिस्ट, कैपिटलिज्म में कैपिटलिस्ट ऊपर था जिसको उसने बोला हैव्स और हैव नॉट्स नीचे थे। सोशलिस्ट में इसने बोला कोई भी यहाँ पे क्लास व्लास नहीं होगा। सोशलिस्ट यहाँ पे जो सोशलिस्ट सोसाइटी इसमें कोई क्लास नहीं होगा, कोई सोशल स्ट्रैटिफिकेशन नहीं होगी, लिहाजा ये क्लासलेस सोसाइटी होगी, यहाँ पे कोई स्ट्रैटिफिकेशन नहीं होगी। तो ये इसका मानना था। तो कैरल मार्क का ये आइडिया है, आल्दो ये सिलेबस में नहीं है तो मगर आपको पता हो, ये होना चाहिए कैरल मार्क के बारे में। फंक्शनलिस्ट यहाँ पे डेविस और मोर था, इसने भी सोशल स्ट्रैटिफिकेशन के बारे में बोला था कि ये जो सोशल स्ट्रैटिफिकेशन ये एक फंक्शनल है। फंक्शनलिस्ट मतलब फंक्शनलिस्ट का मानना था ये फंक्शनल है, क्योंकि यहाँ पे अगर सोसाइटी में एग्रीकल्चर वर्कर्स होंगे, ब्यूरोक्रेट्स होंगे, पॉलिटिशियंस होंगे, इंडस्ट्रियल वर्कर्स होंगे, तो ये ये अगर एग्रीकल्चर वर्क है वर्कर है तो इसकी कैपेबिलिटी कम थी, तो ब्यूरोक्रेट इसकी ज़्यादा थी, उसकी ये पॉलिटिशियन की ज़्यादा थी, तो जो ये डिफरेंट कैलिबर के लोग हैं तो इसकी वजह से सोसाइटी में ये स्ट्रैटिफिकेशन वेरी इंपॉर्टेंट है। अगर ये सोशल स्ट्रैटिफिकेशन नहीं होगी तो यहाँ पे डिसऑर्डर आएगा सोसाइटी में। ये फंक्शनलिस्ट डेविस और मोर मोर का कहना है, क्योंकि जब यहाँ पे स्ट्रैटिफिकेशन ही होगी तब जाके यहाँ पे सोसाइटी सोसाइटी में ऑर्डर होगा। जब एग्रीकल्चर वर्कर, क्योंकि अगर यहाँ पे एग्रीकल्चर वर्कर ही नहीं होगा या इंडस्ट्रियल वर्कर होगा तो दैट मीन्स यहाँ पे कोई काम नहीं होगा, या यहाँ पे ब्यूरोक्रेट नहीं होगा, यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन ही नहीं चलेगी। तो लिहाजा यहाँ पे इनका मानना है कि ये जो सोशल स्ट्रैटिफिकेशन है ये फंक्शनल है, फंक्शनल ये सोसाइटी के लिए हेल्पफुल है, ये आपको यहाँ पे याद रखना होगा। अब जो मेन टॉपिक आज का था ये था caste caste and class as a social stratification. आज हम यहाँ पे caste as a social stratification पढ़ेंगे, कल हम class as a social stratification पढ़ेंगे। तो कास्ट में हम पहले ही डिस्कस किया था, मैंने बहुत सारे यहाँ पे एग्जाम्पल्स कोट किए थे। कास्ट में जो इंडियन सोसाइटी है तो हिंदुइज्म है, इसमें ब्राह्मण टॉप पे होते हैं, जो यूजुअली प्रीस्ट्स और बाकी यहाँ पे टीचिंग्स, यहाँ पे टीचिंग के रिलेटेड होते हैं ब्राह्मण्स, ये प्रीस्ट्स ही होते हैं, इनका एकेडमिक्स ठीक होता है। उसके बाद यहाँ पे क्षत्रियाज होते हैं, तो ये वॉरियर्स और किंग्स होते हैं जो यहाँ पे रूल करते थे। उसके बाद यहाँ पे वेश होते हैं, वेश ये मर्चेंट्स, लैंड ओनर्स होते हैं, ये ट्रेडर्स होते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे होते हैं शूद्राज, ये पीजेंट्स वगैरह वर्कर्स होते हैं। लास्ट पे आउटकास्ट जिनको हम बोलते हैं, ये अनटचेबल्स होते हैं। अनटचेबल्स क्या होते हैं? ये स्वीपर्स होते हैं। जैसे हम <clears throat> जैसे हम यहाँ पे अनटचेबल्स ये आउट आउट कास्ट होते हैं, तो ये यहाँ पे फिफ्थ स्ट्रेटा होता है, लिहाजा ये इसलिए आउट यहाँ पे ट्रायंगल से बाहर रखा है, ये आउट ऑफ कास्ट है। तो जिनको हम ट्वाइस बारन बोलते हैं, तो ये ये जो यहाँ पे हैं, तो लास्ट पे ये जो अनटचेबल है इनकी, इनको बहुत यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिमिनेशन होती है। तो ये आपको यहाँ पे ये जो ट्रायंगल है ये आपको याद रखनी होगी। तो कास्ट में ये ये जो अलग स्ट्रेटा है, दूसरे नंबर का स्ट्रेटा, ये अलग अलग स्ट्रेटास है यहाँ पे, और साथ ही साथ ये क्लोज्ड स्ट्रेटास है। मैंने आपको पहले ही बोला ये अनटचेबल अगर कितना भी पड़ेगा या कितना भी इसके पास स्किल होगा ये कभी ब्राह्मण नहीं बनेगा। तो ये यहाँ पे closed form of social stratification है। अब ये जो कास्ट है, कास्ट ये मैंने ऑलरेडी यहाँ पे डिस्कस किया था, ये closed form of social stratification ये सिर्फ यूनिक है इंडिया को, और किसी भी मुल्क में आप यहाँ पे caste as a social stratification आप नहीं पाओगे। तो ये largely feature of Hindu society है, but it also impacts other religion like Muslims में भी ये हैं। अब casteism even practised in Muslims, इसको हम वर्ना सिस्टम बोलते हैं, caste system को हम वर्ना सिस्टम बोलते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एमसीक्यू ये बन रहा है एमसीक्यू वर्ना सिस्टम। और टू वाइज बारन याद रखना, ये टू वाइज बारन।
Origin of caste, यहाँ पे इन्होंने कास्ट एज अ थ्योरी रखी है, caste as a social stratification, लिहाजा कास्ट आपको पूरा पढ़ना है। अब थोड़ा ऑरिजिन के बारे में हम इसको डिस्कस कर लेंगे। ऑरिजिन क्या है, पहला यहाँ पे थ्योरी थी डिवाइन ऑरिजिन थ्योरी थी। ये इनका मानना था ये जो यहाँ पे caste system established by the order of God, ये गॉड का ऑर्डर है, लिहाजा we have to follow it, तो इन, ये इनका मानना था। तो कर्मा जो थ्योरी थी, इनका मानना था कि born in lower caste due to previous sins, अगर अगर इंसान पिछले जन्म में किसी ने सिन्स किए होंगे तो उसका जो जन्म होगा वो लोअर कास्ट में होगा। अब उसको इस जन्म में मतलब ये कास्ट फॉलो करना होगा तो तब जाके और सिन्स भी नहीं करने होंगे, गुनाह नहीं करने होंगे, तब जाके उसको अगले जन्म में ब्राह्मण में जन्म मिलेगा। ये कर्मा थ्योरी का यहाँ पे मानना था। ऑक्यूपेशनल थ्योरी जो नेस फील्ड ने दी है, तो इसका मानना था ये जो caste system है ये यहाँ पे जो डिफरेंट स्ट्रेटाज है it is according according to the occupation. तो ब्राह्मण का यहाँ पे प्रीस्ट है, इसके बाद वॉरियर्स वगैरह, तो ये ऑक्यूपेशन थ्योरी है। लास्ट यहाँ पे एक थ्योरी है ट्राइब थ्योरी, तो इनका मानना था कि जो लोअर कास्ट है ये ये ट्राइब थे, ब्रोकन ट्राइब्स थे, ये इनका मानना था। अब यहाँ पे features of Indian caste system आपको ये भी नोटबुक में आप, आपको नोट करने होंगे। तो इसमें एक तो हायरार्की होती है, हायरार्की मैंने पहले ही बोला कि ब्राह्मण ऊपर है, फिर इसके बाद क्षत्रियाज, वेश, इसमें ये हायरार्की है। तो हायरार्की से ही ये सोशल stratification बनती है। Segmental division of labour, division of society, ये अलग अलग डिवीजन है इसमें, जैसे वेश, शूद्राज, ये अलग अलग डिवीजन सेगमेंटल डिवीजन में है। तो इसके बाद यहाँ पे और एक फीचर है civil and religious disability and privileges. तो यहाँ पे इनको अलग सी प्रिविलेजेस मिलती है, इनको अलग सा रेस्पेक्ट है, सोशल रिवार्ड मिलता है ब्राह्मण, इनको अलग शूद्राज अनटचेबल्स को सबसे कम मिलता है यहाँ पे, इनको डिसेबिलिटी, इवन यहाँ पे कुछ आउटकास्ट या अनटचेबल जो होते हैं उनको यहाँ पे अगर यहाँ पे ब्राह्मण ब्राह्मण हो ब्राह्मण होंगे तो उनको वहाँ पे मकान बनाने नहीं देते थे, अर्लियर उनको एक ही एक ही ट्यूबवेल में वो पानी नहीं ले सकते थे। तो ये कुछ उनके डिसेबिलिटीज़ थे, सिविल डिसेबिलिटीज़। एंडोगोमी, तो ये जो इनकी मैरिज मैरिज विद इन कास्ट, आप हार्डली ये आउट कास्ट मैरिज होती है, तो ब्राह्मण्स अगर होंगे तो ब्राह्मण्स में ही इनकी शादी होगी, शूद्राज होंगे तो शूद्राज कास्ट में ही इनकी शादी होगी। Restriction of food, drinking and social relation, जैसे मैंने अर्लियर यहाँ पे डिस्कस किया है कि यहाँ पे रेस्ट्रिक्शंस होते हैं, ये सेम ट्यूबवेल में पानी नहीं ले सकते थे, या उनका सोशल रिलेशन, ये कभी इनके साथ कुछ यहाँ पे शादी का यहाँ पे कुछ नहीं हो सकता है, यहाँ पे उनके बीच सिर्फ ही विद इन कास्ट भी शादी होती है। लैक ऑफ ऑक्यूपेशनल चॉइसेस, तो उनके ऑक्यूपेशन चॉइसेस लाइक या अनटचेबल्स को यहाँ पे स्वीपर का ही जॉब देते हैं, ब्राह्मण्स को यहाँ पे प्रीस्टहुड, तो ऐसा करके इनके पास लैक ऑफ ऑक्यूपेशन होते हैं, तो अपना ही जो इनका ऑक्यूपेशन है उसको ही उनको कंटिन्यू करना है। लिहाजा यहाँ पे अगर किसी अनटचेबल अनटचेबल का बेटा होगा तो उसको स्वीपर का ही काम मिलेगा। ऑल्दो ये अब चेंज हुआ, बट ये इनके फीचर्स थे अर्लियर। अब यहाँ पे कुछ थ्योरीज है कास्ट के बारे में, ये भी आपको याद रखना होगा। ये सिलेबस में डायरेक्टली मेंशन नहीं है, बट ये आपको याद रखना होगा, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा सब कुछ आपको कास्ट के बारे में पता होना चाहिए। लिहाजा कास्ट का भी पीडीएफ में आप इग्नू का पीडीएफ आपके साथ शेयर कर लूँगा, तो डेफिनेटली वो पीडीएफ आप पढ़ लीजिए, इग्नू का होगा तो वो वो मैं शेयर कर लूँगा अपनी टेलीग्राम, जो हमारी telegram group है तो उसमें मैं उसको शेयर कर लूँगा। तो दोस्तों ये जो यहाँ पे थ्योरीज ऑफ कास्ट है तो हम डिस्कस कर लेंगे। बहुत सारे यहाँ पे इंडियन जो यहाँ पे सोशलॉजिस्ट थे उन्होंने कुछ थ्योरीज दिए हैं यहाँ पे कास्ट के बारे में, हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे। मेन पॉइंट्स आपको याद रखने होंगे। यहाँ पे जीएस गोरवे था, तो इसलिए इंडोलॉजी इंडोलॉजी ये इंडोलॉजी अप्रोच इसने यहाँ पे अडॉप्ट किया। तो ये आपको याद रखना होगा कि जीएस गोरवे ने इंडोलॉजी अप्रोच अडॉप्ट किया है, इंडोलॉजी अप्रोच। तो इसने इसका मानना था कि हम जो इंडिया की सोसाइटी के, इंडियन सोसाइटी के बारे में जब जब भी हम यहाँ पे कुछ यहाँ पे रिसर्च कर लेंगे तो हमें जितने भी यहाँ पे एंशिएंट बुक्स होंगे लाइक शास्त्राज है यहाँ पे या आर्कियोलॉजी है, जितने भी यहाँ पे पास्ट बुक्स हैं, रिलीजियस बुक्स हैं, तो उनसे हमें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा कि हमारी सोसाइटी, इंडिया की सोसाइटी कैसी थी। तो इंडोलॉजिकल अप्रोच इसने यहाँ पे अडाप्ट किया है जी एस गोरवे ने। तो इसका मानना थी ये जो अनटचेबल्स है ये बैकवर्ड हिंदूज़ है। तो साथ ही साथ इसने यहाँ पे इंटीग्रेटिव पर्सपेक्टिव यहाँ पे एक्सप्लोर किया। इंटीग्रेटिव इसका मानना था कि ये जो caste system है ये इंटीग्रे इंटीग्रेट करता है सोसाइटी में। तो सोसाइटी कैसे करता है इंटीग्रेट, क्योंकि यहाँ पे ब्राह्मण्स होते हैं तो और शूद्राज ये इनके अंडर काम करते हैं, तो that means इनके बीच क्या होता है, एक बॉन्ड बनता है, तो इंटीग्रेट इंटीग्रेशन होती है सोसाइटी में। तो ये जी एस गोरे का मानना था। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे एम एन श्रीनिवास भी आया था, तो इसका ये फंक्शनलिस्ट था। फंक्शनलिस्ट that means इसने यहाँ पे जो कास्ट है फंक्शनल पार्ट इसने यहाँ पे एक्सप्लोर किया। इसका मानना था कि यहाँ पे हायरार्की होती है, रिचुअल बेस्ड हायरार्की और सेक्युलर हायरार्की। तो जैसे कि ब्राह्मण शूद्राज इनके बीच हायरार्की होती है, तो ये हायरार्की होती है एक तो रिचुअल, जैसे ब्राह्मण यहाँ पे रिचुअली यहाँ पे सुपीरियर मानते हैं as compare to the Shudras, तो इनके बीच रिचुअल हायरार्की है। साथ ही साथ सेक्युलर सेक्युलर हायरार्की भी है। तो इसने कंसेप्ट दिया है संस्कृताइजेशन, जो आपको याद रखना होगा। संस्कृताइजेशन क्या हो गया, जब भी लोअर कास्ट जो होते हैं, लोअर कास्ट भी लाइक शूद्राज या अनटचेबल्स, जब भी ये कोई भी संस्कृत यानी अगर ये लाइक इन ये जो ब्राह्मण्स थे अर्लियर ये कुछ अपने जो रिश्ते में कुछ एक धागा सा बांधते थे, तो ये जो लोअर कास्ट थे उनको लग रहा था कि हम भी ये धागा बांधेंगे अपने रिश्ते में, तो एक संस्कृत था ये, तो लिहाजा हम भी बन जाएंगे यहाँ पे ब्राह्मण्स, तो ये इनका मानना था। या ब्राह्मण्स यहाँ पे बीफ नहीं खाते थे, तो यहाँ पे जो लोअर कास्ट थे उन्होंने बीफ खाना छोड़ दिया, क्योंकि उनको मान, इनका मानना था हम इनकी जितने भी यहाँ पे ट्रेटर्स है अडाप्ट कर लेंगे और हम भी ब्राह्मण्स बन जाएंगे, तो इनका मानना था ये। लिहाजा इन्होंने जो भी ब्राह्मण्स की क्वालिटीज़ थी उन्होंने वो अडाप्ट किए, जैसे सेक्रेड, ये मैंने बोला कि यहाँ पे सेक्रेड यहाँ पे एक धागा बांधते थे रिश्ते में, तो इस तरह करके उनको लग रहा था हम भी ब्राह्मण्स के जितने भी यहाँ पे ट्रेटर्स है अडाप्ट कर लेंगे, हमें भी रेस्पेक्ट मिलेगा। इसको हम बोलते हैं सन, संस्कृताइजेशन। तो जब भी लोअर कास्ट यहाँ पे जितने भी यहाँ पे थे, तो जब भी वो लोग कुछ ट्रेटर्स अडाप्ट कर लेंगे ब्राह्मण्स के, क्योंकि उनको लग रहा था इस चीज़ से हमें रेस्पेक्ट मिल जाएगा, तो इसका हम इसको, इसको हम कहते हैं संस्कृताइजेशन। तो ये यहाँ पे किसने दिया ये कंसेप्ट, एम एन श्रीनिवास। उसके बाद उसने एक कंसेप्ट दिया डोमिनेंट कास्ट। डोमिनेंट कास्ट मानना इसका कि जो हर एक सोसाइटी में एक कास्ट होता है जिसके पास वेल्थ होती है, पावर, प्रेस्टीज, एजुकेशन, तो इसकी वजह से वो डोमिनेंट कास्ट है। तो डोमिनेंट कास्ट क्या कहता है, जब भी किसी विलेज में कोई डिस्प्यूट होता है तो उनको वो लोग वहाँ पर आते हैं डिस्प्यूट को सॉल्व करने सॉल्व करने के लिए, तो उनको हम डोमिनेंट कास्ट मानते हैं। तो डोमिनेंस इन द सेंस इनको होती है क्वालिफिकेशन या लैंड लॉर्ड होते हैं, तो इसकी वजह से उनको डोमिनेंट कास्ट बोलते हैं। तो और एक कंसेप्ट इसने दिया था वेस्टर्नाइजेशन। तो जब यहाँ पे ब्रिटिश आए थे तो 150 ईयर्स का रूल किया था, तो बहुत सारे इंडियंस वो भी थे जिन्होंने यहाँ पे जिन्होंने यहाँ पे जितने भी यहाँ पे ब्रिटिशर्स थे उनके ट्रेटर्स अडाप्ट किए, लाइक उन्होंने हैट्स दिए, उनका ड्रेस, उन्होंने बीफ खाना शुरू किया इंडियंस ने, तो that means वो हो गया वेस्टर्नाइजेशन। जब भी ब्राह्मण, जब भी यहाँ पे जितने भी ब्रिटिशर्स थे, ब्रिटिश लाइफ को हम अडाप्ट, जितने भी लाइक उन, उनका एक कंसेप्ट था मॉडर्नाइजेशन, या उनका जितनी भी आइडियोलॉजी, इनकी आइडियोलॉजी हमने अडाप्ट की, इसको हम बोलते हैं वेस्टर्नाइजेशन। लाइक सिंपल एग्जाम्पल्स में यहाँ पे जो ब्रिटिशर्स थे वो उनका जो ड्रेस था वो बिल्कुल अलग था एज कंपेयर टू the Indians. तो इंडियंस ने भी वो टाई टाई लगाना शुरू किया, तो that means उसको हम बोलते हैं वेस्टर्नाइजेशन।
ये तीन कंसेप्ट यहाँ पे एम एन श्रीनिवास ने दिया। तो श्रीनिवास ने ये भी बोला कि यहाँ पे सेक्युलर हायरार्की भी होती है। लाइक सेक्युलर हायरार्की मीन्स यहाँ पे अगर किसी के पास लैंड लैंड होगा या किसी के पास एजुकेशन होगी तो ये सेक्युलर हायरार्की होती है। तो जब भी यहाँ पे अब रिचुअल और सेक्युलर हायरार्की यहाँ पे जो रिचुअल और सेक्युलर हायरार्की में इंप्रूवमेंट होगी तो इसको हम बोलते हैं संस्कृताइजेशन। अब यहाँ पे और एक थिंकर आया है लुइस डॉमंट। तो इसका मानना था कि श्रीनिवास जो था इसने हायरार्की बोली ड्यू टू द जो यहाँ पे ब्राह्मण्स की कुछ क्वालिटीज़ थी इसकी वजह से, बट इसने ये रिजेक्ट किया। श्रीनिवास ने बोला कि ब्राह्मण्स में कुछ क्वालिटीज़ है तो इसकी वजह से उन, उनका जो यहाँ पे हायरार्की में यहाँ पे पहला पहला नंबर है, बट इसने ये रिजेक्ट किया लो, लोविस ने। उसने बोला कि ये जो हायरार्की है it is due to the pollution and purity, क्योंकि यहाँ पे ब्राह्मण्स यहाँ पे ये प्योर माने जाते हैं और शूद्राज या आप अनटचेबल्स ये यहाँ पे इम्प्योर होते हैं या पोल्यूशन होता है। तो लिहाजा ये पोल्यूशन और प्योरिटी के बीच यहाँ पे क्लियर डिमार्केशन है और सेपरेशन है। तो लिहाजा कभी ब्राह्मण यहाँ पे जो प्योर माने जाते हैं तो ये कुछ काम ऐसा काम ही नहीं कर लेंगे वो काम जिससे ये इम्प्योर हो जाएंगे, like sweeper, latrine latrine cleaning, तो ये वो काम नहीं कर लेंगे। तो इनकी वजह से इनके बीच ये जो पोल्यूशन एंड प्योरिटी का कंसेप्ट रहता है, ये लुइस लुइस का मानना था, ये आपको याद रखना है। और लास्ट पे यहाँ पे एंड्रयू था, एंड्रयू बैटली, तो इसका मानना था कि इसने रिजेक्ट किया था सुप्रीमेसी या ब्राह्मण। ये जो अर्लियर आपके जितने भी थिंकर्स थे इनका मानना था कि यहाँ पे सुप्रीमेसी होती है ब्राह्मण्स की, मगर एंड्रयू ने यहाँ यहाँ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया कि यहाँ पे जितने भी lower caste, even lower caste are superior, lower caste भी यहाँ पे सुपीरियर हो सकते हैं, क्योंकि आजकल के ज़माने में आप यहाँ पे, क्योंकि ब्राह्मण जितने भी थे इसकी इसने एक रिसर्च स्टडी की कि ब्राह्मण ने अब यहाँ पे लैंड यहाँ पे यहाँ पे ब्राह्मण ने अब लैंड यहाँ पे भेजा किनको, लोअर कास्ट को, और लोअर कास्ट ने यहाँ पे एजुकेशन ली है, इसकी वजह से इनकी अब यहाँ पे डोमिनेंस बनती है। क्योंकि इन, इसका मानना था कि ब्राह्मण्स की यहाँ पे सुप्रीमेसी नहीं है हमेशा, इवन किसी जगह पे यहाँ पे जो लोअर कास्ट वो भी सुपीरियर हो सकते हैं। तो किसकी वजह से, क्योंकि यहाँ पे अब इन्होंने ज़मीन भेजी है, अब बहुत सारी जगहों पे यहाँ पे ब्राह्मण्स अब यहाँ पे एज ए स्वीपर भी काम करते हैं और बहुत सारे यहाँ पे जगह पे यहाँ पे जो लोअर कास्ट है वो ब्यूरोक्रेट है। तो जैसे कि अगर किसी यहाँ पे लोअर कास्ट ने आईएएस किया तो that means अब वो इस उसने वो जो सेक्युलर डायमेंशन था यहाँ पे हायरार्की में उसने वो इम्प्रूव किया है, तो that means अब इसको अलग सा रेस्पेक्ट मिल जाएगा क्योंकि इसने आईएएस किया है। तो एज कम्पेयर टू तो यहाँ पे ब्राह्मण्स उसके उसके मतलब ब्राह्मण्स अब यहाँ पे कोई एग्रीकल्चर वाला काम कर रहा होगा। तो इसका मानना था कि हमेशा ब्राह्मण अब सुप्रीम सुप्रीम ये डोमिनेंट नहीं रहते हैं, यहाँ पे लोअर कास्ट भी अब डोमिनेंट हैं। तो दोस्तों ये सुप्रीमेसी किसकी वजह से है इनके पास, एजुकेशन, लैंड ओनरशिप। अगर किसी लोअर कास्ट ने ज़्यादा लैंड ली, एजुकेशन ली, बच्चों को पढ़ाया, वो ऑफिसर बन गए, तो उसका।